नमस्कार दोस्तों, ASV Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, इस वक्त की दो सबसे बड़ी अपडेट Russia की तरफ से निकल कर आ रही है। भारत ने हाल ही में Russia के ऊपर जो एहसान किया है, जिस तरह से अपनी दोस्ती का सबूत दिया है, पुतिन अपनी पूरी जिंदगी में भारत के इस एहसान को कभी नहीं भूलेंगे। बात करें अगर पहली अपडेट की, तो ये अपडेट Russia के क्रूड ऑयल को लेकर है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि जब से Russia ukraine युद्ध शुरू हुआ है, तब से कई देश भारत को Russia से क्रूड ऑयल ना खरीदने को लेकर नसीहत दे चुके हैं, भारत पर सैंक्शंस लगाने की धमकी दे चुके हैं। इवन यहाँ तक कि यूक्रेन ने तो एक समय पर ये तक कह दिया था कि भारत जो Russia से क्रूड ऑयल खरीद रहा है उसमें यूक्रेन के लोगों का खून मिला हुआ है और भारत यूक्रेन में मरने वाले मासूम लोगों की मौत का जिम्मेदार है। लेकिन Russia हमारा पुराना दोस्त है, जिसने 1971 के वक्त पूरी दुनिया के खिलाफ जाकर पहले अमेरिका और ब्रिटेन के एयरक्राफ्ट कैरियर से और बाद में यूनाइटेड नेशन में वीटो का यूज करके भारत की रक्षा की थी। इसलिए उस मदद का बदला चुकाने के लिए भारत ने सबकी बातों को इग्नोर किया और लगातार Russia से क्रूड ऑयल परचेज किया। जहां पर पहले भारत Russia से यूक्रेन युद्ध की शुरुआत में मात्र 0.2% ऑयल खरीदा करता था, वो धीरे-धीरे करके 10%, बाद में 20 और उसके बाद 35% तक चला गया था। और हाल ही में जो लेटेस्ट रिपोर्ट निकलकर सामने आई है उसके अकॉर्डिंग पिछले महीने Russia से क्रूड ऑयल परचेज करने का ये आंकड़ा भारत ने 40% तक पहुंचा दिया है। जी हाँ, भारत इस वक्त अपनी जरूरत का लगभग 40% क्रूड ऑयल Russia से परचेज कर रहा है। यानी कि अगर भारत 100 लीटर क्रूड ऑयल अलग-अलग देशों से इंपोर्ट करता है तो उसमें से 40 लीटर ऑयल का शेयर अकेले Russia का है। हालांकि पिछले साल डिस्काउंट कम करने के बाद भारत ने Russia से क्रूड ऑयल खरीदना कम कर दिया था, जिससे Russia की इकोनॉमी वापस से डाउन होने लगी थी। लेकिन बाद में रूपी रूबल ट्रेड सेटलमेंट के बाद भारत ने वापस से Russia का ज्यादा क्रूड ऑयल खरीदकर Russia को बहुत बड़ी राहत दी है। और ये खबर Russia के लिए इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि पिछले कुछ दिनों में जब से अमेरिका ने भारत और चाइना की कुछ कंपनियों को Russia से ट्रेड करने के चलते बैन किया है, तब से चाइना ने Russia से क्रूड ऑयल परचेज करना कम कर दिया है। लेकिन भारत सैंक्शंस के खतरे में भी Russia का साथ नहीं छोड़ रहा और इस बात को Russia का स्टेट मीडिया भी काफी अच्छे से एनालाइज कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, बात करें अगर दूसरी अपडेट की, तो ये अपडेट डायरेक्टली व्लादिमीर पुतिन से रिलेटेड है। दरअसल जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि हाल ही में Russia में हुए राष्ट्रपति चुनावों में पुतिन को भारी बहुमत से जीत मिली है और पुतिन पांचवी बार Russia के राष्ट्रपति के तौर पर चुने गए हैं। अब होता क्या है कि जब भी कोई नया या फिर दोबारा से प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति बनता है, तब उनके लिए दोबारा से एक ओथ सेरेमनी यानी कि शपथ समारोह ऑर्गेनाइज किया जाता है और इस समारोह में आने के लिए उन सभी देशों को इनविटेशन भेजा जाता है जो देश वर्ल्ड लेवल पर अच्छी खासी डोमिनेंस रखते हैं और ये एक प्रोटोकॉल होता है। अब हाल ही में पुतिन के लिए भी ओथ सेरेमनी ऑर्गेनाइज की गई थी और उसने अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, भारत और ब्रिटेन जैसे कई बड़े देशों को इनवाइट किया था। लेकिन पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड ने पुतिन पर चुनावों में चीटिंग करने का आरोप लगाते हुए इस सेरेमनी में आने से मना कर दिया, जिससे Russia और पुतिन दोनों की इमेज को काफी ज्यादा नुकसान हो रहा था, क्योंकि पुतिन की सेरेमनी में चाइना को छोड़कर कोई भी बड़ा देश शामिल नहीं हो रहा था और क्योंकि चाइना में कोई डेमोक्रेसी नहीं है इसलिए उसका शामिल होना या फिर ना होना एक ही बराबर था। लेकिन यहाँ पर भारत अपनी दोस्ती का प्रमाण देते हुए Russia की ढाल बनकर सामने आया। दरअसल खबर निकल कर आ रही है कि पुतिन की ओथ सेरेमनी में भारत दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी के तौर पर शामिल हुआ है। भारत की तरफ से Russia में भारत के एम्बेसडर Vinay Kumar ji ने पुतिन की ओथ सेरेमनी को अटेंड करते हुए भारत को रिप्रेजेंट किया है और इस जेस्चर को देखते हुए पुतिन भारत से काफी ज्यादा खुश है और उन्होंने इस समय में Russia का साथ देने के लिए भारत को thanks भी कहा है। भारत द्वारा पुतिन की ओथ सेरेमनी को अटेंड करना इसलिए भी जरूरी था क्योंकि अगर भारत इसे इग्नोर कर देता तो पूरी दुनिया को यही लगता कि भारत ने Russia को साइडलाइन कर दिया है और भारत अब Russia नहीं बल्कि वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ है। और वेस्टर्न मीडिया तो इससे एक कदम आगे बढ़ते हुए इस news को ऐसे रिप्रेजेंट करता जैसे भारत भी ये मानता है कि पुतिन ने इलेक्शन में चीटिंग की है, जिससे व्लादिमीर पुतिन की दुनिया में काफी ज्यादा बदनामी हो सकती थी। और एक तरह से कहा जाए तो भारत ने पुतिन की मदद की है, जिसका एहसान पुतिन को जिंदगी भर रहेगा। वैसे इन दोनों अपडेट्स के बारे में आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले ASV Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।